हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का हमारी science classes में। हम लोग जेनेटिक्स पढ़ रहे थे, जहां पे हमने आपको छोड़ा था mendel's laws of Inheritance पे। यहां से हम कंटिन्यू करते हैं। जब मेंडल ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए, उनको अलग-अलग सीड्स में अरेंज करके रखा, तो मेंडल ने मेनली जो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए थे वो पी प्लांट पे किए थे। हम बात कर रहे हैं mendel's law of Inheritance के, Inheritance. यहाँ पे अगर हम बात करें इन लॉज की, तो इन लॉज को इन्होंने अलग-अलग सीट में पी प्लांट पे एक्सपेरिमेंटली प्रूवन किया था। बट ये एक, आ, कह सकते हैं कि जैसे पेटेंट एक टर्म सुना होगा आप लोगों ने, जैसे कोई, आ, पर्सन क्या होता है कि जब उस चीज़ की नए लेवल पे डिस्कवरी करता है तो इंटरनेशनल यूनियन में जाके उसको पेटेंट कराना होता है। जब वो उसी के नाम पेटेंट हो जाता है तो उसका नाम हर जगह पढ़ा जाता है, और जब भी उससे रिलेटेड कुछ नए एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने होते हैं तो उसी से कांटेक्ट करके फिर एक्सपेरिमेंट या वो प्रोडक्ट बनाया जाता है। जैसे एज एग्जांपल की बात करें तो एक पैरासीटामॉल टैबलेट की बात करते हैं। एक कंपनी ने बनाया और कंपनी ने बनाने के बाद, अब कंपनी ने बनाया होगा तो बहुत सारे मेहनत की होगी, बहुत सारे साइंटिस्ट इन्वॉल्व हुए होंगे, काफ़ी पैसा खर्च किया होगा। तो अब क्या करती है ये कंपनी, ये कंपनी जाएगी और अपने नाम का एक पेटेंट करा लेगी कि हाँ ये दवा हमने बनाई है। वो पेटेंट ड्यूरेशन कुछ हो सकता है लाइफ, आप जैसे इस तरह के जो एक्सपेरिमेंट्स हैं ये लाइफ टाइम के लिए होते हैं कि इनके नाम ये रजिस्टर्ड हो गए। दवाइयाँ हैं तीन साल के लिए, बारह साल के लिए, दस साल के लिए, कि दस साल तक कोई भी इसकी जेनरिक दवाई नहीं बना पाएगा, यही कंपनी पैरासीटामॉल लगातार बेचेगी। लेकिन जब बारह साल का पीरियड पूरा हो जाएगा तब कोई भी लोकल कंपनी उनके जो साइंटिस्ट ने केमिकल कंपोजिशन बनाया है उसका यूज करके फिर बहुत सारे पैरासीटामॉल, अभी तो देखते होंगे आप बहुत सारे मार्केट में फैले हुए हैं। तो ये टर्म हो जाता है क्या, पेटेंट का, कि जिसने बनाया उसके नाम ये रजिस्ट्रेशन हो जाता है। तो ये जो रजिस्ट्रेशन है मेंडल ने नहीं किया था, इनके कुछ जानकारी नहीं थी, बट हाँ इनके जो, अ, रिसर्च पब्लिश हुए थे पेपर्स में और अलग-अलग, अ, मैगजीन्स पे, उनको एक साथ पढ़ा गया और उसको प्रूव किया गया by the help of Hugo de Vries, Carl Correns और सेरमैक। कार्ल कोरेंस, सेरमैक और ह्यूगो डी व्रीज, ये तीन साइंटिस्ट थे मेनली, इन्होंने मिल के कंबाइंड किया इनके एक्सपेरिमेंट्स को और mendel's law of Inheritance दिया। इसका जो सबसे पहला नियम था इसको बोला गया लॉ ऑफ डोमिनेंस।
Law of dominance basically अभी हम जब बात कर रहे हैं तो हमने एक कंडीशन पढ़ी थी होमोजाइगस हेट्रोजाइगस जैसी कंडीशंस, होमोजाइगोसिटी या हेट्रोजाइगोसिटी। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे होमोजाइगस कंडीशन, होमोजाइगस या हेट्रोजाइगस कंडीशन में, तो हेट्रोजाइगस की जो कंडीशन होती है होमोजाइगोसिटी में तो हमें नहीं पता लगेगा लॉ ऑफ डोमिनेंस, क्योंकि ये प्योर ब्रीड होता है, जैसे कैपिटल टी कैपिटल टी या स्मॉल टी स्मॉल टी, ये ड्वार्फ के लिए और ये टाल के लिए यूज किया गया। लेकिन हेट्रोजाइगोसिटी में जब हम बात करेंगे टू डिफरेंट काइंड या two different properties of gene present on the alleles या एक क्रोमोसोम्स के पार्ट पे ये प्रेजेंट होंगे। लॉ ऑफ डोमिनेंस को अगर आप लिखना चाहें तो मेंशन कर सकते हैं when two different kind of traits present on a same allele, one is can express their own property or trait but another cannot when they are formed in the heterozygous condition, that is termed as the dominance, which are expressing their characters or trait but which is not able to express their trait, that is termed as the recessive. उसको हम क्या बोल देते हैं? रेसेसिव। जो अपने आप को दिखा पाता है उसको बोलते हैं डोमिनेंस। डोमिनेंस एक तरह से ऐसा समझ सकते हो, गांव के लोगों की अगर हम बात करें तो जैसे गांव में एक प्रधान होता है, मुखिया जिसको बोलते हैं, और गांव का एक नॉर्मल आदमी, दोनों लोग हैं। डोमिनेंस के लेवल की अगर बात करें, लाइक अगर कोई स्कीम आई या कुछ, आ, कुछ ऑफर मिलना है गवर्नमेंट की तरफ से, तो सबसे पहले दौड़ के कौन पहुंच जाएगा? प्रधान जी। प्रधान जी पहुंच जाएंगे और वो क्या करेंगे, उस स्कीम का लाभ पहले अपने चाहने वालों को या खुद को ग्रैब कर लेंगे। आप या जो पर्सन सामने है, बगल है, उस तक वो स्कीम नहीं पहुंच पाएगी। पहले कौन अडॉप्ट करेगा? मुखिया। तो अब दोनों की कंडीशन में कौन, जो मुखिया है वो क्या कर रहा है, नॉर्मल पर्सन के ऊपर डोमिनेट कर रहा है, मतलब खुद को प्रमुखता से एलिबरेट कर रहा है कि पहले हमारी सुनी जाएगी फिर इसकी। तो जो करेक्टर अपना करेक्टर या ट्रेट एक्सप्रेस, एक्सप्रेस कर पाता है थ्रू द जीन, उसको बोलते हैं डोमिनेंट जीन। मतलब अगर यहाँ पे बात करेंगे ये टाल को और ये ड्वार्फ को रिप्रेजेंट करता है, तो ये जो जेनेटिक कंपोजिशन है ये हेट्रोजाइगोसिटी में है। तो जो प्लांट होगा यहाँ पे वो कैसा होगा, टाल होगा, ड्वार्फ नहीं होगा। ड्वार्फ को कौन सा ट्रेट रिप्रेजेंट कर रहा था, small T. Dwarf trait represent नहीं हो पाएगा, तो इसको बोल देते हैं रेसेसिव फॉर्म।
और इसको बोलेंगे क्या, डोमिनेट। ये डोमिनेट करेगा, ये रेसेसिव। अब यहाँ पे एक और एग्जांपल से समझ सकते हैं, जैसे दो घर में मेंबर हैं, एक बड़ा भाई एक छोटा भाई। घर में अगर समोसा पिताजी लेके आए, दो समोसे हैं, दोनों को बराबर मिलना चाहिए, लेकिन बड़ा भाई क्या करेगा, छोटे भाई को होशियारी दिखा के, अगर बड़े भाई की कंडीशन थोड़ा लालच टाइप की है कि नहीं हम पहले खाएँगे, तो क्या करेगा, वो समोसा पहले ग्रैब कर लेगा, अपना समोसा तो खा ही जाएगा, साथ में छोटे भाई का भी आधा समोसा बांट के खा जाएगा। तो वो क्या कर रहा होगा उस समय, छोटे भाई पे डोमिनेट कर रहा होगा कि जो कुछ भी इनके पास जा रहा है वो पहले हमारे पास से फिल्टर होके जाएगा, हम ग्रैब करेंगे। वही यहाँ पे एक्सप्रेशन होता है कि जो डोमिनेट करेक्टर है, डोमिनेंट है, ये अपना करेक्टर सोन कर पाता है, रेसेसिव नहीं कर पाता है। इसको बोलते हैं लॉज ऑफ डोमिनेंस। फिर बात करते हैं दूसरा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। सेग्रीगेशन या इसी को बोलते हैं क्या, गैमीट प्योरिटी। किसकी, गैमीट प्योरिटी। क्योंकि जब हम बात करते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में, इफ द हाइब्रिड ब्रीड या hybrid variety of traits present on the gene pair, then when the gametes form they all get separate. Like अगर हम बात करें हेट्रोजाइगोसिटी की, कैपिटल टी और स्मॉल टी है, कैपिटल टी और स्मॉल टी जब गैमीट बनेंगे तो एक अलग हो जाएगा, स्मॉल टी अलग हो जाएगा। तो ये क्या कर रहे हैं, अपने जो ट्रेट्स थे ये क्या हो गए, अलग-अलग हो गए। जब ये गैमीट के फॉर्म में पहुँचे तो इनकी जो प्योरिटी थी, प्योर ब्रीड थे, ये सेपरेट हो जाते हैं। इसी को बोलते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। नेक्स्ट अगर हम बात करें तीसरे लॉ की, तो थर्ड लॉ क्या कहता है, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। यहाँ पे अगर हम बात करें इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, इसका मतलब क्या होता है कि when two different gametes gets combined and form a new offspring, their character may be differ with the parents. Parents से ये क्या हो जाते हैं, डिफरेंट ब्रीड रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे एक रेड फ्लावर और रिप्रेजेंट करता है एंड किसके, व्हाइट फ्लावर के साथ, इन दोनों की मिक्सिंग से जो एक नया फ्लावर बना इसको बोलते हैं हम पिंक फ्लावर। जो पेरेंट्स हैं उनसे मिलता जुलता है, लेकिन उनसे काफ़ी डिफरेंट कलर ऑब्टेन हुआ। कलर के बिहाफ पे अगर बात करें तो इस तरह से कई सारे जीन्स देखने को मिलते हैं जो अपना इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट सोन करते हैं जब वो एक गैमीट फॉर्म में उनके जो पेरेंट्स थे उनसे बिल्कुल सेपरेट हो जाते हैं। लेट अगर हम बात करें यहाँ पे इस कंडीशन की, तो इसके जो गैमीट्स बनेंगे एफ टू जनरेशन में ये बिल्कुल सेपरेट हो जाते हैं।
ये वाला जो लॉ है इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, इसमें जो ये एग्जांपल पिंक कलर का है, यही हम को डोमिनेंस में रिप्रेजेंट करते हैं। को डोमिनेंस वो कंडीशन हो जाती है, लॉ ऑफ डोमिनेंस में तो एक डोमिनेंस और एक रेसेसिव हो जाता है, लेकिन को डोमिनेंस की अगर बात करें तो उसमें एक डोमिनेंट ना हो करके दोनों बराबर डोमिनेंसी शोन करते हैं। लाइक अगर दोनों भाई इक्वल एज में हैं या छोटा भाई और बड़ा भाई दोनों में सामंजस्य अच्छा है तो दोनों को एक एक समोसा बराबर मिलेगा, तो दोनों क्या है साथ साथ में वर्क कर रहे हैं, को डोमिनेंसी शोन करेंगे कि ये भी अपना डोमिनेंसी शोन कर पा रहा है और ये भी, तो दोनों को डोमिनेंसी के एग्जाम्पल हो जाते हैं। ये तीनों लॉज होते हैं मेंडल के। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं law of inheritance on chromosomes. Chromosomes के लॉ ऑफ इनहेरिटेंस को जो प्रोवाइड किया गया था कि क्रोमोजोम्स के थ्रू इनहेरिटेंस क्या होता है, ट्रांसफर हो जाता है, इसके बारे में बहुत डिटेल स्टडी की थी टी एच मॉर्गन साहब ने। टी एच मॉर्गन साहब ने एक्सपेरिमेंट किए, ड्रासोफिला एक मक्खी जैसा कीट होता है, पतंगा होता है, इस पे बहुत सारे मल्टी लेवल इसकी लाइफ स्पैन पे क्या एक्सपेरिमेंट्स किए और वहाँ से यहाँ पे सेक्स डिटर्मिनेशन से लेके और कई सारे करेक्टर्स स्टडीड आउट किए। उनके बारे में हम पढ़ेंगे आगे की क्लासेस में। नाम याद रख लेना, टी एच मॉर्गन पूछा जाता है। अगर हम यहीं पे बात करें जो क्रोमोसोमल्स डिपेंडेंसी की बात कर रहे हैं, जो इनहेरिटेंस है on the behalf of chromosomes, इसको प्रोवाइड किया था Sutton and Boveri. Sutton and Boveri नाम के दोनों साइंटिस्ट थे। इन्होंने इसका जो रिलेशन था law of inheritance, Mendel's law of inheritance नहीं बोलते हैं इसको, सुटॉन एंड बोवरी नाम के साइंटिस्ट ने क्रोमोजोम से रिलेट करके इनहेरिटेंस को बताया था और वहां पे पाया गया कि ये सारे लॉज क्रोमोजोम्स के केस में भी एक दूसरे पे डिपेंडेबिलिटी सोन करते हैं। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं इनके पी प्लांट की, मेंडल की। पी प्लांट्स की अगर हम बात करें तो इन्होंने पी प्लांट को ही प्रमुखता से एक्सपेरिमेंट में यूज किया। क्वेश्चन आता है why he prefer the pea, क्योंकि पी के प्लांट की जो वेराइटी थी, वेरिएशन थी, वो कई सारी देखने को मिलती हैं। टोटल सेवन करेक्टर्स को इन्होंने मार्क किया, सेवन मार्क्ड करेक्टर थे इनके, और उन करेक्टर्स में जो ट्रेट्स थे वो कितने हो जाएंगे। अब एक ट्रेट, एक करेक्टर है तो उसके दो ट्रेट मिनिमम होंगे। लाइक अगर हम बात करें लेंथ ऑफ प्लांट की, पी का लेंथ, प्लांट की लेंथ की बात करें, लेंथ तो लेंथ कैसा, एक होगा टाल और एक होगा क्या, ड्वार्फ।
टाल और ड्वार्फ दो हो गए, तो दोनों क्या हैं? ट्रेट हैं। लेंथ क्या है? करेक्टर। सेवन नंबर इन्होंने क्या कैरेक्टर रिप्रेजेंट किए। जैसे अगर हम बात करें यहां पे colour, colour of seed, seed का कलर कैसा? ग्रीन एंड येलो, तो ये क्या हो गया? ट्रेट हो गया। ये हो गया आपके character, colour of seed, colour of pod. इसके अलावा अगर हम बात करें shape of pod, colour of flower, position of flower, shape of seed, seed, इन सारे, ये शेप ऑफ सीड, इन सारे करेक्टर्स के बारे में इन्होंने मेंशन किया। कलर ऑफ सीड में अगर बात करें ग्रीन और yellow, colour of pod, pod का कलर सबने देखा होगा, कुछ मटर आती है पीले कलर की, कुछ फूली फूली पॉड होती हैं, स्टिकी होती हैं, बिल्कुल फ्लैटेंड होती हैं। शेप ऑफ पॉड की बात करेंगे तो ये सोलोइन या स्टिकी या फ्लैटेंड पैटर्न की बात करते हैं। कलर ऑफ फ्लावर की बात करें तो कलर ऑफ फ्लावर्स आपको व्हाइट कलर के और पर्पल कलर के फ्लावर दिखते हैं यहाँ पे। पोजीशन ऑफ फ्लावर की अगर हम बात करें तो मार्जिनल और एक्सियल, जो क्या पत्ती के ऊपर की तरफ जो पोजीशन पे फ्लावर आता है वो एक्सियल पोजीशन कहलाती है, नीचे की तरफ लेटरल फैला होता है। इसके अलावा पोजीशन, शेप ऑफ सीड की बात करें, wrinkled and round, round shape का बिल्कुल जो व्हाइट कलर का मटर आता है वो बेसिकली क्या होता है, बिल्कुल राउंड शेप का होता है, लेकिन ग्रीन कलर वाले जो मटर होते हैं वो ज़्यादातर कैसे होते हैं, रिंकल्ड होते हैं। तो ये कुछ यहाँ पे इन्होंने करेक्टर्स मेंशन किए, इसके बारे में हम स्टडी करते हैं। ये करेक्टर्स इंपॉर्टेंट हैं, पूछे जा सकते हैं। पी प्लांट क्यों लिया था, क्योंकि इसका लाइफ स्पैन भी काफ़ी छोटा होता है, तो नेक्स्ट जनरेशन में दो से तीन जनरेशन हम एक ही साल में स्टडी कर सकते हैं। अगर कोई हायर प्लांट ले लेते जिसका लाइफ स्पैन बाइनियल या पेरिनियल होता तो हम इनकी स्टडी करने में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करते और इनका क्रॉसिंग करा पाना भी काफ़ी आसान होता है, अलग-अलग करेक्टर को मार्क किया जा सकता है। तो इन्होंने इसीलिए प्रेफर किया था पी प्लांट को। फिर यहाँ पे अगर हम बात करें जो क्रोमोजोम्स हैं, क्रोमोजोम्स के नंबर जैसे हमने पढ़े एनिमल में, हमारे अंदर ह्यूमन बीइंग्स में, ह्यूमन में जो क्रोमोजोम्स थे ये कितने थे, 46 नंबर्स, 23 पेयर्स में। तो हमारे करेक्टर्स इस तरह से दिखते हैं। लेकिन अगर यहीं पे बात करें हम पोटैटो की, पोटैटो की, तो पोटैटो का कितना 48 नंबर होता है क्रोमोसोम्स। अब इसके हिसाब से तो इसके पास क्रोमोसोम्स ज़्यादा हैं, तो आलू में क्या हमसे ज़्यादा करेक्टर होने चाहिए थे, उसके हाथ पैर आंख नाक। ऐसा नहीं होता है, क्योंकि क्रोमोसोम्स के नंबर के बिहाफ पे करेक्टर डिटरमाइन नहीं होते हैं। क्रोमोसोम्स के अंदर जो जीन होते हैं उनके बिहाफ पे करेक्टर्स डिटरमाइन होते हैं। इसीलिए जो ये वेरिएशंस होते हैं क्रोमोसोम्स नंबर, इसकी वजह से सिमिलरिटी काज नहीं होती है। जैसे अगर हम बात करें टाइगर, लायन एंड कैट, तीनों क्या हैं, फेलिस फैमिली से बिलोंग करते हैं। और यहाँ पे बात करें तो क्रोमोसोम्स नंबर सबके पास कितने होते हैं, 42 नंबर। अब तीनों के पास क्या है, बयालीस बयालीस बयालीस, that means the 42, 42 and 42 similar chromosomes number हैं। तो इस हिसाब से तो इनकी सारी प्रॉपर्टी सिमिलर होनी चाहिए थी। बट अगर देखोगे टाइगर और लायन में बहुत सारा अंतर होता है। स्पेशली लायन का जो फेस है उसके पास बहुत सारे नेक रीजन में हेयर्स पाए जाते हैं जो टाइगर के पास नहीं प्रेजेंट होते हैं। कैट अब इन दोनों से काफ़ी ज़्यादा डिफर होती है। तो ये चीज़ सिर्फ ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपके जो क्रोमोसोम्स नंबर हैं उसमें जो जीन प्रेजेंट होते हैं वही डिटरमाइन करते हैं आपके करेक्टर, ना कि ये नंबर्स। तो इनको ध्यान रखना। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कुछ करेक्टर्स की जो डोमिनेंट करेक्टर्स, जैसे हम बात कर लेते हैं हमारी आईज का कलर, ब्राउन कलर या ब्लू कलर। तो जो ब्राउन कलर होता है वो हमारा डोमिनेंट शोन करता है, ब्लू कलर हमारा रेसेसिव होता है। ऐसे समझ सकते हो कि जो करेक्टर हमें ज़्यादा दिखाई पड़ता है, करेक्टर्स कौन-कौन से मेनली हम ह्यूमन बॉडी में पढ़ते हैं जो जेनेटिक्स से रिलेट करते हैं। लाइक अगर हम बात करें टंग रोलिंग या जॉइंटेड ईयर लोब्स, इनको हम आसानी से देख सकते हैं। इसके अलावा लेफ्ट हैंड है या राइट हैंडेड है, ये भी चीज़ें हैं। कर्ली हेयर्स हैं या स्ट्रेट हेयर्स हैं, moustaches, beards, hairs on the body, not present of the hairs of the body, ये भी चीज़ें जो हैं वो ये डिटरमाइन करती हैं आपके जेनेटिक्स के अंदर जो करेक्टर्स होते हैं। इसमें जो करेक्टर सबसे ज़्यादा दिखता है, लाइक अगर हम बात करें टंग रोलिंग की, जीभ, कुछ लोगों की जीभ जो है ये घूम के बिल्कुल, अ, राउंड शेप की बन जाती है, कुछ लोगों की फ्लैट रहती है, ये राउंड शेप में नहीं टर्न होती। तो जो टर्निंग होती है, रोलिंग ऑफ टंग है, ये डोमिनेंट करेक्टर शोन करता है, विदाउट रोलिंग ये रेसेसिव करेक्टर होता है। कुछ रेसेसिव और डोमिनेंट करेक्टर आपके पूछे जाते हैं।
फिर यहाँ पे अगर हम बात करें अब हाइब्रिड वेराइटी की, तो हाइब्रिड वेराइटी का मतलब क्या होता है? हाइब्रिड का मतलब होता है कि जब दो डिफरेंट अलग-अलग प्रॉपर्टीज या प्रॉपर्टी के ट्रेट्स कंबाइंड होते हैं और कंबाइंड होके उनका नया जेनेटिक करेक्टर फॉर्म होता है, उसको बोलते हैं हाइब्रिड वेराइटी। जैसे अगर हम बात करें यहीं पे लेंथ ऑफ प्लांट, ये है क्या एक करेक्टर, इसमें टाल को रिप्रेजेंट कर रहा है कैपिटल टी और कैपिटल टी, स्मॉल या ड्वार्फ को रिप्रेजेंट करता है स्मॉल टी और स्मॉल टी। तो ये क्या हो गए, टाल और ड्वार्फ। अब बात आती है इनके जो टाल और ड्वार्फ करेक्टर्स हैं, अगर इन दोनों को आपस में क्या कराया जाए, Cross करा दिया जाए। जब हम इसको Cross कराते हैं तो capital T capital T cross with the small T small T, next generation में कैपिटल टी और स्मॉल टी, इस तरह का एक जेनेटिक कंपोजिशन दिखता है। अब ये जो जनरेशन बोली जाती है इसको बोलते हैं हम F one generation. F one generation, F one generation में जो ब्रीड बना इसको बोलते हैं हाइब्रिड वेराइटी। लेकिन अब यहाँ पे क्या मेंडल्स का first law, law of dominance लागू होगा और यहाँ पे जो करेक्टर हमें दिखेगा, जेनेटिक कंपोजिशन क्या है, हाइब्रिड है, कैपिटल टी और स्मॉल टी मिक्स है, that means the heterozygosity condition है। लेकिन अब एफ वन जनरेशन के बाद यहाँ पे जो करेक्टर हमें दिखेगा फिजिकली उसको बोलते हैं, जो चीजें हमें फिजिकली दिखती हैं इसको बोलते हैं हम फिनोटाइप। फिनोटाइप जो हमें दिखाई पड़ता है, फिजिकल अपेयर होता है, लाइक अगर प्लांट छोटा है, बौना है, ब्लू है, कलर है, ये सब करेक्टर्स जो ट्रेट्स हमें दिखते हैं इनको बोलते हैं हम फिनोटाइप। लेकिन जो जेनेटिक कंपोजिशन में चेंज आता है, जहां पे हम बात करते हैं जीन कंपोजिशन की, इसको बोलते हैं हम क्या, जीनोटाइप और फिनोटाइप। दो टर्म यूज करते हैं, स्पेशली जीन्स के लिए जीनोटाइप और फिजिकल अपीयरेंस के लिए फिनोटाइप। तो जीनोटाइप कैसा हो जाता है इनका, हाइब्रिड, और फिनोटाइप तो बिल्कुल वैसे ही रहेगा, जो क्या था डोमिनेट कर रहा होगा वही फिनोटाइप हमें यहाँ पे नजर आएगा। अब एफ वन जनरेशन में जब हम टेस्ट Cross कराते हैं, टेस्ट Cross का मतलब क्या है, हाइब्रिड ब्रीड का आपस में Cross कराया जाता है। Cross कराने से क्या होता है, इसका कैपिटल टी इसके कैपिटल टी से कंबाइन करता है, कैपिटल टी स्मॉल टी से कंबाइन करता है, स्मॉल टी कैपिटल टी से कंबाइन करता है और स्मॉल टी स्मॉल टी से कंबाइन करता है। तो देखो क्या हुआ, सेग्रीगेट हो जाते हैं, इसको बोलते हैं F two generation. F two generation में ये कैपिटल टी कैपिटल टी क्या होगा, टाल रिप्रेजेंट कर रहा होगा। ये दोनों क्या हैं, हाइब्रिड।
ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे होंगे? ये भी तो टाल ही रिप्रेजेंट करेंगे ना, क्योंकि डोमिनेंट कैरेक्टर कौन सा है? Capital T. ये भी टॉल, ये भी टॉल, ये भी टॉल, तीनों क्या हो गए? टॉल। और ये क्या हो गया? ड्वार्फ। ये रह गया बौना। अब यहाँ पे बात करेंगे, ये देखो तीन लंबे दिख रहे हैं और एक छोटा, तो फिनोटिपिक रेशियो इनका का-, कितना हो जाएगा? लंबा और बौना का जो रेशियो आएगा वो कितना आएगा? Three is to one. Phenotypic ratio कितना हो गया? Three is to one. लेकिन अगर हम बात करेंगे जीनोटाइप की, तो कैपिटल टी वन, इसके दो वेराइटी हैं, इसको मेंशन करेंगे टू, और इसका अकेला एक है तो ये एक। One is to two is to one किसका रेशियो होगा? ये जीनोटाइप का। जीनोटाइप और फिनोटाइप के रेशियो एफ टू जनरेशन में वेरी करेंगे, एफ वन जनरेशन में कोई चेंजेस नहीं होंगे। थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लेते हैं बॉक्स पैटर्न पे। जैसे हम capital T, capital T, capital T और स्मॉल टी, हम यहाँ पे टेस्ट क्रॉस करा रहे थे हाइब्रिड ब्रीड का, तो हम क्या करेंगे, इनको मेंशन करेंगे कैपिटल टी से कैपिटल टी, कैपिटल टी और स्मॉल टी, कैपिटल टी और स्मॉल टी, और फिर स्मॉल टी और स्मॉल टी, दोनों इस डिब्बे में आएंगे। ये पनेट स्क्वायर बॉक्स बोला जाता है। पनेट नाम के साइंटिस्ट ने इसके बारे में डिटेल्ड हमें इंफॉर्मेशन दी थी, इसलिए इसको बोलते हैं पनेट स्क्वायर बॉक्स। इसमें स्टडी की जाती है। अब यहाँ पे बात आती है कि ये जो क्रॉस था ये एक ही करेक्टर को लेके था। एक करेक्टर मतलब सिंगल यूनिट, और सिंगल यूनिट के टर्म्स में अगर हम बात करेंगे तो इसके लिए सिंगल यूनिट को बोलते हैं क्या, मोनो। और हाइब्रिड ब्रीड बना था इसलिए इसको बोलते हैं hybrid cross, mono hybrid cross. याद रखना, एक ही करेक्टर को हाइब्रिड ब्रीड के साथ अगर क्रॉस कराया जाता है और एफ टू जनरेशन में उसका ratio three is to one phenotype का और one is to two is to one आता है किसका, जीनोटाइप का रेशियो, तो ये पूछा जाता है आपसे डायरेक्ट इस तरह के टेस्ट क्रॉस करा के। और ये पनेट स्क्वायर बॉक्स फॉर्मेशन किसके लिए, monohybrid Cross के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है। ये पॉइंट्स मार्क कर लेना। यहाँ पे जो करेक्टर्स हैं ये बदल दिए जा सकते हैं। लेंथ ऑफ प्लांट की बजाय ये कलर ऑफ पॉड हो सकता है, या शेप ऑफ पॉड हो सकता है, या कलर ऑफ फ्लावर हो सकते हैं। तो उनके बिहाफ पे ये अलग-अलग डेटा यहाँ पे चेंज हो सकता है। इसको हम कैपिटल टी की बजाय अगर हम यहाँ पे कलर की बात करें तो कलर हम रेड कलर तो कैपिटल आर कैपिटल आर ले सकते हैं, small R small R yellow colour के लिए ले सकते हैं। तो अलग-अलग करेक्टर्स के लिए हम अलग-अलग अल्फ़ाबेट चूज करेंगे, बट ट्रेट्स के लिए हम सेम अल्फ़ाबेट चूज करेंगे। रेसेसिव के लिए स्मॉल लेटर और डोमिनेंट के लिए कैपिटल लेटर। ये चीज ध्यान रखना, करेक्टर्स बदल सकते हैं बट पैटर्न यही रहेगा। जीनोटाइप और फिनोटाइप का रेशियो हमेशा सेम होगा monohybrid Cross के लिए, ये चीज ध्यान रखना।
monohybrid cross और सारे कई सारे एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करके आप देख लीजिएगा, कई सारे अलग-अलग करेक्टर्स के पनेट स्क्वायर बॉक्स और इस तरह के टेस्ट बना लीजिएगा। जैसे अगर हम बात करें हमारे जो हेयर हैं, स्ट्रेटेंड हेयर और कर्ली हेयर, अगर हम स्ट्रेट हेयर के लिए कैपिटल एच और कैपिटल एच, स्मॉल या कर्ली हेयर के लिए स्मॉल एच और स्मॉल एच लेके जाएं तो कैपिटल एच ज़्यादातर लोगों के क्या है, सीधे बाल दिखते हैं, कर्ली हेयर तो कम लोगों के दिखते हैं ना। तो जो कर्ली करेक्टर होगा वो कैसा होगा, बाय डिफॉल्ट रेसेसिव होगा। जो करेक्टर ज़्यादा दिखने वाला होगा वही हमें क्या डोमिनेंस करेक्टर बोला जाएगा। तो डोमिनेंट हमारे पास क्या है, स्ट्रेट हेयर और कर्ली हेयर। नेक्स्ट जनरेशन जब जाएगी तो एच और स्मॉल एच बनेगा, यानी कि ये कैसा होगा, स्ट्रेट हेयर होगा बट हाइब्रिड ब्रीड है। अब कैपिटल एच और स्मॉल एच दो हाइब्रिड के बीच में टेस्ट क्रॉस कराया गया तो क्या बनेगा, एक कैपिटल एच कैपिटल एच, ये है एफ टू जनरेशन में, ये था F one generation, capital H capital H, capital H small H, capital H small H और स्मॉल एच स्मॉल एच। यहां पे क्या आया, ये है क्या, स्ट्रेट हेयर, ये भी स्ट्रेट हेयर, ये भी स्ट्रेट हेयर, ये कर्ली हेयर। तो curly hair, straight hairs, straight hairs and then curly hairs, इनके कलर्स क्या होंगे, शेप चेंज हो जाएंगे। बट इसका रेशियो जो होगा थ्री इज टू वन, क्या फिनोटिपिक और जो जीनोटिपिक रेशियो होगा ये one is to two is to one ये देखने को मिलेगा। तो इस तरह से जो भी आपकी बुक में करेक्टर्स मेंशन किए गए हैं उनको ट्राई कीजिएगा खुद से। इस तरह के टेस्ट परफॉर्म करने के बहुत सारे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, मेनली ये लेंथ वाइज तो हर साल लगभग पूछा ही जाता है, तो प्रैक्टिस कर लीजिएगा। उम्मीद है इतना पोर्शन समझ में आया होगा अच्छे से। अगर कुछ डाउट रह जाता है फिर भी तो नीचे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक दिया गया है, आप वहाँ पे डायरेक्टली क्वेश्चंस वहाँ से पूछ सकते हैं, आपको उसके उत्तर उपलब्ध करा दिए जाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो, पसंद आ रहा हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और अगर अभी तक चैनल subscribe नहीं किया है तो subscribe ज़रूर कर लें, क्योंकि आने वाले जितने भी अपकमिंग वीडियोज़ होंगे आपको यहीं पे मिलते रहेंगे। अभी के लिए इतना ही, जय हिंद।